Hi everyone, this is Sajid and you are welcome to my YouTube channel Learn English with Sajid. Friends, आज हम लोग जानने वाले हैं L Y ending words. For example, correctly, carefully, beautifully, generally, recently, brotherly, weekly, monthly, family और ऐसे बहुत से वर्ड्स हैं जो ly से एंड होते हैं। लेकिन क्वेश्चन है कि क्या सभी ly ending word adverb होते हैं? चलिए देखते हैं। Hi guys, welcome again. चलिए देखते हैं इन एग्जांपल्स को और समझते हैं कि कौन एडवर्ब होता है और कौन adjective होता है, और सभी लगभग ly से एंड हो रहे हैं। चलिए इन एग्जांपल्स को समझते हैं और समझते हैं कि आखिर क्या फंडा है इनके बीच। स्लोली, जनरली आप जानते हैं कि स्लोली क्या है, एडवर्ब है। सी वॉक स्लोली। चलिए हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे, उससे पहले पहले वर्ड समझ लेते हैं। Slowly, loudly, brutally, constantly, obviously, suddenly, perfectly, ये सब एग्जाम्पल्स हैं एडवर्ब के। देखिए इस साइड देखिए हम हम एग्जाम्पल लेते हैं इस साइड adjective के, brotherly, friendly, lovely, ghostly, gentlemanly, costly, weekly, monthly etcetera. देखिए ये लगभग दोनों देखने में तो सेम लग रहे हैं, दोनों लगभग ly से ही एंड हो रहा है, लेकिन आप कैसे समझोगे कि ये adjective है और ये एडवर्ब है, कैसे आप जानोगे? देखिए एक कंसेप्ट होता है कि स्लो, स्लो क्या है, adjective है, और उसके बाद क्या लगा ly, यानी adjective प्लस ly मिलकर क्या बनता है, एडवर्ब बनता है। adjective प्लस ly मिलकर क्या बनता है, एडवर्ब बनता है। ठीक इसी तरह देखिए ब्रदर क्या है, नाउन है भाई। इसी तरह देखिए नाउन प्लस ly मिलकर क्या बनता है, adjective बनता है। दोनों ly से ही एंड हो रहा है, लेकिन adjective प्लस ly मिलकर एडवर्ब और नाउन प्लस ly मिलकर आपको adjective बनता है। चलिए कुछ एग्जांपल्स के माध्यम से समझते हैं कि आखिर ये कैसे adjective हुआ, ये कैसे एडवर्ब हुआ। आइए, ही इज, सॉरी यहाँ पे ही इज नहीं होगा, he speaks slowly, he speaks slowly. तो यहाँ पे देखिए ही सब्जेक्ट है, स्पीक क्या है, वर्ब है, स्लोली, स्लोली क्या है, मतलब ये किसका, इसका, इसको क्वालिफाई कर रहा है, स्पीक को बोलता है, कैसे बोलता है, स्लोली बोलता है, धीमा बोलता है, तो ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, इसीलिए ये क्या हुआ, एडवर्ब हुआ। ठीक इसी तरह देखिए ही वाज किल्ड ब्रूटली, उसको मारा गया, कैसे मारा गया, अब किल्ड, किल्ड मतलब मारना, तो उसको मारा गया, कैसे मारा गया, ब्रूटली यानी निर्दयता से मारा गया। अब देखिए ये स्लो से बना है स्लोली, और यहीं पे ब्रूटल से ब्रूटली, ब्रूटल मतलब निर्दयी, ब्रूटली मतलब निर्दयता से। ठीक इसी तरह देखिए they always sing loudly, loud क्या है, adjective है, ly लगा है यानी एडवर्ब हो गया। वे लोग हमेशा गाते हैं, कैसे गाते हैं, लाउडली गाते हैं यानी तेज आवाज में गाते हैं। ठीक इसी तरह देखिए you should watch my videos constantly, यहाँ पे मेरी वीडियो कैसे देखना चाहिए, वॉच का ही ये क्वालिफाई कर रहा है वॉच को, तो क्या होगा, You should watch my videos constantly. Constantly क्या हुआ? एडवर्ब हुआ। ठीक इसी तरह हम लोग adjective के कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। यहाँ पे हम समझे कि स्लोली, ब्रूटली, लाउडली और कंस्टेंटली एडवर्ब है। कैसे एडवर्ब है हम लोग ने सेंटेंस के माध्यम से समझा। ठीक इसी तरह देखते हैं, what a lovely place. Place क्या होता है? नाउन, यानी नाउन को जो क्वालिफाई करता है क्या होता है? नाउन को जो क्वालिफाई करता है क्या होता है? adjective होता है। देखिए लव क्या है? Noun, noun plus L Y lovely. तो यहाँ पे देखिए प्लेस नाउन है, नाउन को क्वालिफाई कर रहा है तो इसलिए adjective हुआ। मैगजीन क्या होता है? मैगजीन भी नाउन है, तो मंथली मैगजीन आप लोग सुनते होंगे, मंथली मैगजीन, वीकली मैगजीन। ठीक इसी तरह देखिए मंथली क्या हुआ यहाँ पे? adjective हुआ। यहाँ पे देखिए कहना है give you brotherly advice. Advice क्या है? नाउन। एडवाइस मतलब सलाह, तो सलाह क्या है? नाउन है, यानी ब्रदरली एडवाइस, तो यहाँ पे ब्रदरली क्या हुआ? adjective हुआ। इंडियंस आर वेरी फ्रेंडली. अब यहाँ पे देखिए फ्रेंडली बता रहा है कि इंडियन जो है भारतीय हैं, कैसे हैं, कैसे हैं? बहुत फ्रेंडली हैं, वही बता रहा है कि फ्रेंडली, तो फ्रेंडली क्या हुआ? adjective हुआ। तो हमने समझा कि ly वाले वर्ड्स adjective भी होते हैं और एडवर्ब भी होते हैं। जब adjective प्लस ly मिला होता है तो क्या होते हैं? एडवर्ब होते हैं, और जब नाउन प्लस ly मिले होते हैं वो adjective होते हैं। ये सब एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं, और इतने ही एग्जाम्पल्स नहीं है, बहुत से एग्जाम्पल्स हैं। और फ्रेंड्स बहुत से वर्ड्स हैं जो ly से एंड होते हैं, वो नाउन भी होते हैं और वर्ब भी होते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, अलाई, फैमिली, रैली, टैली, ये सब एग्जाम्पल्स हैं नाउन के। और कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं अप्लाई, रिप्लाई, कंप्लाई, इम्प्लाई, और बहुत से एग्जाम्पल्स वर्ड, सॉरी वर्ब्स के भी हैं जो ly से एंड होते हैं। तो आप सिर्फ ly एंडिंग देखकर आप ये नहीं कह सकते हो कि ये सब सिर्फ एडवर्ब है। इसका मतलब ly ending words adverb भी हो सकते हैं, वर्ब भी हो सकते हैं, आपको adjective भी हो सकते हैं, नाउन भी हो सकते हैं, लेकिन जनरली सबसे ज़्यादा परसेंटेज ly वर्ड्स की होती है एडवर्ब में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरे वीडियो की बेनिफिट ले सकें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and have fun.